नमस्त विद्यार्थिमित्र हरु। स्वागत शत अपहला एजी टीब यूटीब चानल मा विद्यार्थिमित्र हरु। 21 मा स्वोधी हैकु यो पुर्ण नो पाठेक्रम अनुसार पहिला चनल 10 मार्ट मा स्वोधीन ठीवु तरह गईल्या पाठेक्रम अनुसार ये श्लाइट 8 मार्ट मा स्वोधीन छाई अब विदेयत मित्र हरु ये क्वेशन मा किये लेखेगो सामा पन्न गईरेगो छुआ प्रोड़क्शन डिपार्टमेंट अब कम्पनी फर द प्रिबिएस यार शोर्ड फालोइंग डिटेल्स बन्स यहोड़ा कम्पनी को चे प्रोड़क्शन डिपार्टमेंट ले गता बर्स भायेकु या खर्च को विवरन देखायेकु छाई अब रुस्त डाइरेक्ट माट्रियल मा कती खर्चा बहेकु थियो 3 lakh अनि डाइरेक्ट वाइजेज मा 1 lakh 75,000 ओक्ष ओवरेड मा 95,000 अब यो ओक्ष ओवरेड ला आमे फैक्ट्री ओवरेड पनी बनी बनी चा अफिस ओवरेड मा 57,000 खर्चा बहेकु थियो आइना अब यो इनफर्मेशन को सायथ आले तपही ले यो कौस शीट बनाओनु पारणी हुन्छASON यो historical information अनि बिगत को information को सायथ आले तपही ले historical cost sheet बनावन बार ने हुँँछा रा यो tender sheet बनावन लाई तब नया थब information देगुछा युश्ट यह के लिखेगुछा the company wants to quote a tender price वैसे company लेचे tender price quote गरन चाहांच the cost department estimated the cost for submitting the tender are as follows the cost department लेचे बोल पत्र पेश करता लागने अनुमानित खर्च हरको विवरन तला देखुछा अब यहां दुए बड़ा खर्च हरको विवरन देखुछा direct materials 2 लाग अनि direct wages 3 लाग तो बांकी यह overhead को लागी चें यहां कसरी बाटफ्रण गरने ओवरेड कसरी निकालने बने गुरुचे यह थब information देगुछा overheads are to be allocated as under नाचि ओक्स overhead चें यह prime cost को आधारमा अंद बेशिस अ प्राइम cost को आधारमा निकालने बने कुछा बने required माझे cost sheet रो tender sheet बनावना सुधिये कुछा अब विद्यार्थ मित्रहरू यह जुन information छा यह information सायताले तबहले यह tender sheet बनावना बने हुँछा प्रा यह माधीको information को सायताले तबहले cost sheet बनावना बने हुँछा historical cost sheet बिद्यार्थ मित्रहरू अब हामी यह question solve गराँ गयरे काश्वा है यह number लेखाऊ cost sheet बिद्यार्थ मित्रहरू तबहले यह दुए ओटा columns भायको format बनावना बनावना उना तबहले तीन ओडा amount column बनावना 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 उन्जा माझे यवटाई amount column बनावना बनावना यह particular election particulars amount बनावना राखाऊ अब बिद्यार्थ मित्रहरू तबहले यह direct material ला यह राखाऊ दल्ला direct direct materials amount यह amount गोलो मा राखाऊ 3,000,000 अब यो डाइरेक्ट वैजेज ला राखाऊं डाइरेक्ट वैजेज कदीशा 1,75,000 अब यो दुईटा ला जोड़े पाशी प्राइम कोस्ट आउंचा अब या तर डाइरेक्ट एक्स्पेंशी चाहिना ते बर या मले डाइरेक्स्पेंशी लेखे को चाहिना ला अब यो अब या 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 अब स्वारेसों से ऐस्टीरा नहीं कुछ स्थारिक इंसके बैद arguably कीनिकन आउने भी यो स्ब students संङरीटाल और युव और यहांनर कोछे डियेटा केसा राधम चोटल कर दो अफिस ओबरेट कथी शाया रूश्ता 57,000 शाया 57,000 लेखना 57,000 रा यह दुटा एड़ गरे रा आमाउंट लेखना तला लेखना कथी उन्चाया 6,27,000 उन्चाया विद्यात मित्र हरू यह लाक कस्ट अप्रोटक्षन मनींचा तर यह प्रस्णा मा शेलिंग ओबरेट दिएक अब रता बले शीदे यह लाए टोटल कस्ट लेखना सकना उन्चा अए लाह अब है लाइन थान्दिव अब आमें यह प्रोफिट एड़ गर जोंए प्रोफिट प्रोफिट कसे निकाल लेखना वन्ने को सा 20% on cost price अए ना 20% on 6,27,000 लाह यह कथी उन्चाया अमाउंट 45,400 उन्चा अए ना अव तला आम यह सेल्स प्राइच लेख्षोंगाई अव सेल्स प्राइच पादिव यह दुटाय आड़ गर नूश कथी आउन्चा 7,52,400 आउन्चा इन्दा लाह मैं यह लाह इन दान दिन्चा लाह विद्यार्थ मित्रहरू हारू हामिले यह cost sheet तायर पारीश हाके काशों अव विद्यार्थ मित्रहरू टेंडर सिर्फ बनान लाह गी हामिले यह ox overhead र अपीज ओबरेट को percentage निकालनू पारने हुन जाए तला यह ओकिंग नोट गारों, ओकिंग नोट इसले बनना पहला जे यह ox overhead को percentage निकालनू है, percentage of ox overhead on the basis of prime cost अब हामि यह cost sheet को आधार मां जे यह percentage calculation करशों, टेंडर सिर्फ को लाह गी, अब हामि यह जे माथी ox overhead लेक्षों, ox overhead divide by prime cost को आधार मां अनिकालने मनेशे, prime cost ले डिवाड़ करशों, अणि multiply 100% हाई ना, अब होक सोबरेट कदी सहे रूस्त, 95,000 छा, अता पहले माथी 95,000 लेकनू अला, अला अब हाई ले, prime cost लेकनू अला, अब हाई यह prime cost कदी सहे रूस्त, 4,75,000, लेको यह 4,75,000 अनि multiply 100%, अब हाई, क्यालकुलेशन गरनूँज, कती percentage आऊचा, यह 20% आऊचा, अब हाई, अब हाई अरको second माचे, percentage of office overhead on the basis of factory cost, अब factory cost को आधार मा, अनि यह office overhead को percentage निकाल जूँँगा, अब हाई, अब हाई, अथी, office overhead लेखाऊं, office overhead divide by factory cost, अथा वो cost, अनि multiply 100% अब हाई रूस्त, office overhead कदी सहे, office overhead 57,000 शाहे न, लाया 57,000 लेकनू अला, माथी 57,000 लेकनू अब हाई, अब हाई फाक्री कास करदी सहे, रूस्त, 5,70,000 थाउदेन लाइ याले कम 5,70,000 अनी 100 ले मल्टिप्लाई गरनुश लाइ यो बन दबाईले क्याल्गुलेशन गरनुश न्या कती परसेंटेज आउश लाइ है याचे 10 परसेंटेज आउश अब विद्यात मित्र अरू आमी टेंडर सीट बनाऊना गए रेकाशों आमले जो सि द्याय टेंडर सीट बनाऊना गये रेकाशों लाइ याच भी नमर लेखाऊं टेंडर जीट लाइ दुवड़ा कोलंश बनाऊ ऊचों आमले याँ मातिको जासते ला आवर टेंडर सीट बनाऊना इन्याई विद्याति मित्र लाइब आ मिया पार्टिकुलर्स लेक्षॉं यह कमां लेक्षण कर चबहों चीनत शूर माझटट करोड़ द्षिआ धू नाम लेक्षण मीघ जावन हम तेस्ट सब्सक्राइबस मीर्क इन् आपने हमी त लगष। लिक्षों डायरेक्ट वेज़। डायरेक्ट वेज़। मुनिक लख्ष। यह माती को 1 लाख 75,000 फाजनलेक्ट आुसद वह िन वह तहलाको लेखने वह थ्रीलाख लीक्षों lering लगष। 3 Ear aux you आमी इड़ाद गर्षों, ओक्ष ओवर हेड इड़ अथा पैक्ट्री ओवर हेड अथा पैक्ट्री ओवर हेड अब विद्यात्यमित्रहरू ओक्ष ओवर हेड को आमीले परसेंटेस निकाले का चूँं 20% कुन को आधार मा प्राइम को आधार मा अब यो टेंडर सीट ना पनी हमले यो प्राइम कोष को 20% गर्षों अब प्राइम कोष कदी सो 7,000,000 थेसको आमी 20% गर्षों अब यो 7,000,000 20% कदी हुंच तब ले निखालने पढ़े 1,040,000 हुंच अब यह दुटा जोड़नुस काती हुन्छ एट लाक हुट्टी थाउजेन हुन्छ येसला हमी फैक्टरी कॉस्ट अथा वो कॉस्ट बन्षों है फैक्टरी कॉस्ट अब यहला है पनी मा अंडरलाइन गर दिन्छुए अब हमी ओफीस ओवरेड एड़ गर शुँए ये ओफी अब विद्यार्थ मित्र हरु अफीस ओवरेड को बने आमले परसेंटेज निकाली सके काशों फैक्टरी कॉस्ट मा आए टेंडर शिर्कुल आईची हमले यह जुन फैक्टरी कॉस्ट निकाले काशों वो यह फैक्टरी कॉस्ट को टेन परसेंट करशों लाग पुट्टी आउजेन इन्टू टेन परसेंट कदी हुनी भायो यह वालेको 84,000 हुनी भायो आई ना अब हामी यह लेक्षों 84,000 इस लाइब बनिंचा टोटल कास्ट टोटल कास्ट कीना कि यह कोईशन मा सेलिंग ओबरेड छाई ना अब हामने डिरेकली नहीं टोटल कास्ट लेक्षों अब दुछ जोड़ा हुँ यह लेक्षों गादी हुन्जा टोटल कास्ट 9,24,000 हुनी भायो आई ना अब हामी यह प्रोफिट अड़ गर्शों अड़ प्रोफिट तो तपला प्रस्ण में देको सा प्रोफिट को परसेंटेज आई ना 20 परसेंट हु अन परस्ट मुल्टिबलाई 20 परसेंट ला कती हुन्जा 20 परसेंट निकालुंसता 1,84,800 अब यह दुछ जोड़े बासे तपाईगो क्या आउनी भायो टेंडर प्राइस आउनी भायो अता कोटेशन प्राइस आउनी भायो आई ना ला कती हुन्छ जोड़नूस 11,800,000 आउनी भायो प्रित्ती गारे पशी तपाईगो फूल्ट एट माक्स आउन्ष आजगो वीडियो तपाईला कस्त लागयो लाइक कमेंट शेर गरना नविर्शिने वला अस्त धन्यबाद